Hello friends, welcome to my channel Govind Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ class7th hindi path 4। तो दोस्तों, पाठ 4 में है दानी पेड़, ठीक है। तो दानी पेड़ के बारे में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। तो इसको पढ़ने से पहले इसके लेखक और कुछ जो शब्दार्थ है उसके बारे में पहले देख लेते हैं। देखिए, इसका, इसके जो लेखक, जो लेखक है वो है सेल सिल्वर स्टाइन। उसके बाद देखिएगा कि शब्दार्थ में, तो शब्दार्थ में है ठूंठ। ठूंठ मतलब होता है कि पत्ते एवं टहनी विहीन पेड़, और शाखा मतलब होता है डाली या टहनी। शाखा मतलब क्या होता है? डाली या टहनी। तो चलिए अब इसके जो शुरू से जान लेते हैं हम लोग। देखिए, अब आप देखिएगा कि एक पेड़ था, वह एक छोटे लड़के को बहुत प्यार करता था। लड़का रोज पेड़ के पास आता, वह फूलों की माला बनाता, उसके तने पर चढ़ता, उसकी शाखाओं से झूलता और उसके फल खाता। फिर वह पेड़ के साथ लुका छिपी खेलता। जब वह थक जाता, पेड़ की छांव में सो जाता। लड़का पेड़ से बहुत प्यार करता था, पेड़ बहुत खुश था। इसमें आप देखिएगा तो क्या था कि एक पेड़ था जो कि वह छोटे लड़के से बहुत प्यार करता था। लड़का रोज उसके पास, पेड़ के पास आता था और लड़का फूलों के माला बनाता और पेड़ के साथ खेलता, शाखाओं पे उसके झूलता और फल खाता। जब वो थक जाता था तो क्या करता था कि पेड़ के छांव में जाकर सो जा, सो जाता था। चलिए उसके आगे आप देखिएगा, देखिए समय बीतता गया, लड़का जवान हो गया। अब समय बीतता गया, लड़का जवान हो गया, वह अब पेड़ पर खेलने नहीं आता है। पेड़ अके-, पेड़ अकेले दुखी होता। जब लड़का एक दिन आया तो पेड़ बहुत खुश हुआ। लड़के ने पेड़ से कहा, मुझे पैसों की ज़रूरत है, मैं बहुत सी चीज़ें खरीदना चाहता हूँ। होता क्या है कि समय जब बीतता गया, समय जब बीतता गया तो लड़का जवान हो गया। लड़का जवान हो गया तो उसे काम काज में अपना लग गया होगा, जिसके कारण पेड़ के पास वो नहीं आता था। एक दिन आया तो पेड़ से कहा कि मुझे पैसों की ज़रूरत है और मुझे बहुत सारे चीज़ें खरीद, मैं खरीदना चाहता हूँ, मैं बहुत सारे चीज़ें खरीदना चाहता हूँ। कौन कहा? लड़का कहा। क्या तुम मुझे कुछ पैसे दे सकते हो? लड़का कहा पेड़ से कि क्या तुम मुझे पैसे दे सकते हो? पेड़ ने कहा, अब देखिए कि पेड़ ने क्या कहता है। पेड़ ने कहा, पैसे तो मेरे पास नहीं है, तुम मेरे फल तोड़ लो और उन्हें बाज़ार में बेच लो, उन्हें बाज़ार में बेच दो, इससे तुम्हें, इससे तुम्हें पैसे मिल जाएंगे। लड़का सब फल तोड़ ले, तोड़ कर ले गया। पेड़ अभी भी खुश था। कई साल बाद वह युवक फिर पेड़ के पास आया। मेरी शादी होने वाली है, मुझे एक घर चाहिए, क्या तुम मुझे एक घर दे सकते हो? उसने पेड़ से कहा। कौन? वही छोटा लड़का जो कि युवक हो गया था।
उसके बाद आप देखिएगा, पेड़ ने कहा, घर तो मेरे पास नहीं है, लेकिन तुम मेरी शाखाएँ काट कर उससे घर बना लो। युवक पेड़ की सभी शाखाएँ को काट ले गया। पेड़ का बस तना बच गया, तना बच गया। पेड़ अभी भी खुश था। बहुत साल बीत गए, लड़का अधेड़ उम्र का आदमी बन गया बन गया था। एक दिन पेड़ के पास आया और बोला, मुझे मछली पकड़ने के लिए एक नाव चाहिए, क्या तुम मुझे एक नाव दे सकते हो? पेड़ ने कहा, नाव तो मेरे पास नहीं है, मेरा तना बचा है, उसे तुम उसे काट कर नाव बना लो। किसने कहा? पेड़ ने कहा। लड़का ने कहा कि जब वो अधेड़ उम्र का आदमी हो गया था तो उसे मछली पकड़ने की ज़रूरत थी। जब वो नाव तो मछली पकड़ने के लिए नाव चाहिए था उसे, नाव उसके पास था नहीं, तो पेड़ के पास आता है और बोलता है कि मुझे पेड़ से बोलता है कि मुझे नाव की ज़रूरत है। पेड़ ने बोला, नाव तो मेरे पास नहीं है, मेरा तना काट लो और जाकर नाव बना लो। पेड़ अभी भी खुश था। पेड़ का सब, पेड़ का अब केवल ठूंठ यानी कि जो उसका जड़ रहता है वो वाला बच गया था। इस तरह कई साल बीत गए। एक दिन एक बूढ़ा आदमी पेड़ के पास आया। पेड़ से उसने फ़ौरन पहचान लिया। पेड़ ने उसे फ़ौरन पहचान लिया। यह वही छोटा लड़का था। पेड़ यह वही छोटा लड़का था। पेड़ उसे देखकर बहुत खुश हुआ। उसने खुशी के मारे बोलती नहीं बना। पेड़ ने कहा, बेटा मैं तुम्हें कुछ देना चाहता था, परंतु बचा ही क्या, मेरे फल नहीं बचे जिन्हें तुम खा सको, मेरी शाखा रही जिससे तुम लटक सको, मेरा तना भी नहीं बचा जिस पर तुम चढ़ सको। बताओ मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ, या बताओ तुम्हें क्या दूँ। उसके बाद देखिएगा, बूढ़ा ने कहा, तुम मेरे तुम देख रहे हो मेरी हालात, मेरी मेरी हालात, मेरे सब दांत गिर चुके हैं, मैं अब फल नहीं चबा सकता, अब मेरी उम्र शाखाएं पर झूलने के लिए नहीं रही। त उसके बाद है, तने पर चढ़ने का दम अब मुझमें नहीं रहा, मैं थक गया हूँ, मुझे बस आराम से बैठने और सुस्ताने की एक जगह चाहिए। यानी कि वो लड़का पास आया, जब पेड़ ने उसे पहचाना तो बहुत खुश हुआ। उसके बाद पेड़ बोल उसके आने के बाद बोलता है, पेड़ बोलता है कि बेटा मैं तुम्हें कुछ देना चाहता था, परंतु अब मेरे पास बचा ही क्या, मैं मेरे फल नहीं बचे जिन्हें तुम खा सको, मेरी शाखाएं नहीं बचे जिन्हें तुम लटक सको, मेरी तना भी नहीं बचा जिस पर तुम चढ़ सको।
बताओ मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ या बताओ मैं तुम्हें क्या दूँ। तो बूढ़ा व्यक्ति जो था वो बोला कि क्या, बूढ़े ने कहा, तुम मेरी हालात देख रहे हो, सब दांत गिर चुके हैं, मैं अब फल नहीं चबा सकता हूँ। मेरी उम्र यानी कि वो बूढ़े का जो उम्र था वो अब शाखाएं पर झूलने का झूलने की अवस्था में नहीं था और उसके तना पर चढ़ने के भी अवस्था में नहीं था। वो बूढ़ा क्या था कि थक गया था, उसे बस आराम की आवश्यकता और सुस्त आराम यानी कि सुस्ताने की आवश्यकता थी। वो बूढ़े व्यक्ति ने कहा कि मुझे मैं थक चुक मैं थक चुका हूँ, मुझे बस आराम से बैठने और सुस्ताने के लिए एक जगह चाहिए। तो फिर आओ, तो पेड़ ने कहा, पेड़ कहता है तो फिर आओ मेरे ठूंठ पर शांति से बैठो। पेड़ ने कहा पेड़ ने कहा। बूढ़ा ठूंठ पर बैठकर सुस्ताने लगा, पेड़ अभी भी खुश था। कहने का अर्थ ये होता है कि जो दानी व्यक्ति होता है वो सब कुछ अपना देने के बाद भी खुश रहता है। दानी पेड़ के प्रश्न उत्तर की तरफ। तो प्रश्न उत्तर में पहला प्रश्न है पाठ से। तो पाठ से क्या प्रश्न है वो आप देखिएगा। सब कुछ लेने के बाद भी आदमी खुश क्यों नहीं था? पेड़ से सब कुछ लेने के बाद भी आदमी खुश क्यों नहीं था, ये पहला प्रश्न है और इसका उत्तर देखिएगा कि वह आदमी बूढ़ा हो गया था, उसके शरीर में दम नहीं था, दांत गिर गए थे, वह थक गया था। पेड़ से पत्ते टहनी तने लेकर वह पेड़ों को ठूठ बना चुका था। उसे आराम की आवश्यकता थी, आराम करने की जगह उसके नज़र में नहीं आ रही थी, इसलिए पेड़ से सब कुछ लेने के बाद भी आदमी खुश नहीं था। तो पहला का जो प्रश्न उत्तर है वो हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब आइए प्रश्न संख्या दो की तरफ। प्रश्न संख्या दो में है, अपना सब कुछ दे देने पर भी पेड़ खुश क्यों था? अपना सब कुछ दे देने पर भी पेड़ खुश क्यों था? इसका उत्तर है, उत्तर होगा पेड़ परोपकारी था, वह अपने प्रिय दोस्त को खुश देखना चाहता था, इसलिए उसने अपना सब कुछ प्यारे लड़का के उत्सर्ग कर दिया। प्यारे लड़का को क्या किया? उत्सर्ग कर दिया, यानी कि सब कुछ दे दिया। दानशील स्वभाव वाले दान देकर आनंद का अनुभव करते हैं, इसलिए दानी पेड़ अपना सब कुछ दे देने पर भी खुश था। यानी कि उत्सर्ग कर देना यानी कि सब कुछ दे दिया उसे खुश देखने के लिए। और दानशील जो स्वभाव के व्यक्ति होते हैं वो अपना सब कुछ देने के बाद आनंद का अनुभव लेते हैं, ना कि वो दुखी होते हैं। चलिए अब आते हैं प्रश्न संख्या तीन की तरफ। प्रश्न संख्या तीन में है, आप देखिएगा कि पेड़ ने आदमी के बचपन से बुढ़ापे तक किन किन ज़रूरतों को पूरा किया। इसका उत्तर आप देखिएगा, पेड़ ने आदमी को बचपन से बुढ़ापे तक की अनेक ज़रूरतों को पूरा किया, जो कि निम्नलिखित है।
इसका तो देखिए क में है खेलने के लिए अपनी शाखाएं, जो कि आप पहले पढ़ चुके हैं, थकान दूर करने के लिए अपनी छाया, मन बहलाने के लिए फूल, भूख मिटाने के लिए फल, पैसों के लिए सभी फल दे दिया, घर बनाने के लिए टहनी जो कि डाली, और नाव बनाने के लिए अपनी तना दे दिया। कौन दिया? तो पेड़ दे दिया। बुढ़ापे में सुस्ताने के लिए ठूंठ दिया, जिसे हम जड़ कहते हैं हम लोग। तो ये इन चीज़ों को, ज़रूरत को पूरा करता है कौन? तो पेड़ करता है। तो प्रश्न संख्या तीन आपको समझ में आया हुआ। आइए प्रश्न संख्या चार की तरफ। प्रश्न संख्या चार जो है, प्रश्न संख्या चार में आप देखिएगा कि पेड़ को दानी क्यों कहा गया। तो इस चार का जो उत्तर है वो आप देखिएगा, पेड़ परोपकार के लिए होता है, उसके प्रत्येक अंग परोपकार में लगता है। वह अपनी छाया देकर सबों को आनंद प्रदान करता है। उसके फल, फूल, पत्ते, शाखाएं, तना, छड़, छाल, जड़ सब कुछ परोपकार में लग जाते हैं। इतना ही नहीं, वह प्राणवायु ऑक्सीजन दान कर सबों की रक्षा भी करता है। इसलिए पेड़ को दानी कहा जाता है, इसलिए पेड़ को दानी कहा जाता है। देखिए पेड़ जो होता है, पेड़ का सब कुछ क्या होता है कि दान में लग जाता है, फल होता है वो कि सब कुछ, सब कुछ जो भी पेड़ के पास होता है सब वो दूसरे के लिए हो जाता है। पेड़ का फल, जड़, तना जो भी सब कुछ होता है वो सब दूसरे के परोपकार में लग जाता है, इसलिए पेड़ को परोपकारी कहा गया, ठीक है, या पेड़ को दानी कहा गया। उसके बाद आइएगा प्रश्न संख्या पाँच में। प्रश्न संख्या पाँच में है बड़ा होने पर लड़का दुखी क्यों रहने लगा। प्रश्न संख्या पाँच है कि बड़ा होने पर लड़का दुखी क्यों रहने लगा। इसका उत्तर आप देखिएगा, बड़ा होने पर लड़का दुखी रहने लगा क्योंकि वह पेड़ से सब कुछ पा चुका था, लेकिन जब वह बुढ़ापे को प्राप्त कर गया उसको रोग होने लगा, उसकी शक्ति छीन छीन हो गई। अब पेड़ की मदद किसी प्रकार से नहीं कर सकता था। ये करने पर उसे पश्चा पश्चाताप हो रहा था, जिसके कारण वह दुखी था। अतः जो दूसरे का अपमान करता है या वृक्ष की रक्षा नहीं करता उसे दुखी होना पड़ता है। देखिए कहने का अर्थ ये हुआ कि जब लड़का बड़ा हो गया था, जब बुढ़ापे को प्राप्त हो गया होने वाला था, तो होता है क्या कि वो कोई भी व्यक्ति अगर बुढ़ापा को, जब बुढ़ापा अवस्था में आता है, बूढ़ा अवस्था में आता है, तो उसे शक्ति क्या होता है कि कम हो जाता है, और शक्ति जैसे कम होगा तो उसे कुछ ना कुछ दिक्कत आता ही रहेगा, इसलिए वह दुखी, ये सब कारणों से वह दुखी होने लगा। उसके बाद आप प्रश्न संख्या छः में देखिएगा है, खाली जगहों को भरिए। तो क में है पेड़ छोटे लड़के का क्या डॉट डॉट था, इस जो खाली स्थान है इसमें क्या भराएगा। तो इसका उत्तर होगा पेड़ छोटे लड़के का प्यारा था, यानी कि इस खाली स्थान में क्या भराएगा, प्यारा।
उसके बाद ख नंबर प्रश्न में आप देखिएगा, वह पेड़ के साथ खेलता था, तो कौन सा खेल खेलता था? तो इसका उत्तर होगा लुका छिपी। ठीक है, यानी कि इस खाली स्थान में क्या भराएगा? लुका छिपी। उसके बाद आप देखिएगा ग नंबर, मुझे पैसों की क्या है, मुझे पैसों की है, क्या चीज़ है? तो ज़रूरत है, तो इस खाली स्थान में क्या भराएगा? ज़रूरत। आप देखिएगा, मैं खरीदना चाहता हूँ, तो छोटे लड़के ने मैं खरीदना चाहता हूँ, तो क्या खरीदना चाहते चाहता था लड़का? तो इसके जो खाली स्थान में है वो है कि बहुत सी चीज़ें, यानी कि मैं बहुत सी चीज़ें खरीदना चाहता हूँ। उसके बाद पाठ से आगे है, पाठ से आगे में आप देखिएगा प्रश्न संख्या एक में कि दुनिया में पेड़ों की संख्या लगातार कम किया जा रहा है। अगर पेड़ों की संख्या इसी प्रकार कम होती जाए तो 20 वर्ष बाद समाज कैसा होगा? इसका उत्तर आप खुद से लिखिएगा और लिखने के बाद इसका अपना, इस प्रश्न में अपना कुछ राय दीजिएगा। चलिए अब हम क्या लिखे हैं वो आप देख लीजिए। कोशिश कीजिएगा खुद से बनाने का, नहीं बने तो आप देख लीजिएगा। देखिए, दिन प्रतिदिन पेड़ों की संख्या में कमी आ रही है। यदि यही स्थिति बनी रही तो 20 वर्ष बाद का समाज रोग से ग्रस्त हो जाएगा। समाज का प्रत्येक व्यक्ति असमय ही बूढ़ा होकर मरने लगेगा। वह वृक्ष के हनन से दुखी रहेगा, कृत्रिम ऑक्सीजन का सहारा लेगा, फल फूल देखने को भी नहीं मिलेगा। इस प्रकार कहा जा सकता है कि 20 वर्षों के बाद का समाज रोग, शोक, दुख आदि से से आक्रांत होकर रोता बिलखता नजर आएगा। देखिए, दिन प्रतिदिन क्या हो रहा है कि पेड़ों की कटाई हो रही है, बहुत तेज़ी से कटाई हो रही है और पेड़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा आवश्यकता है क्योंकि हमें ऑक्सीजन प्रदान करता है। और जब 20 वर्ष बाद क्या हुआ कि जब हमारे जो समाज है उसमें पेड़ ही नहीं रहेगा तो हमें सांस लेने में दिक्कत होगी। सांस लेने में जब दिक्कत होगी तो हमें ऑक्सीजन की यानी कि कृत्रिम यानी कि ऑक्सीजन लगाना पड़ेगा, तो उसमें आदमी क्या होगा कि बीमार होगा और बीमार होगा तो बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। ये अभी के समय में पेड़ों की बहुत ज़्यादा कटाई हो रही है, तो आप लोग पेड़ों की रक्षा करें और पेड़ अधिक से अधिक लगाएं। उसके बाद आप देखिएगा पाठ से आगे प्रश्न संख्या दो में है, पेड़ों को सुरक्षित रखने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, इसका उत्तर भी आप अपने मन से दे सकते हैं। देखिए इसका उत्तर है, पेड़ों को सुरक्षित रहने रखने के लिए निम्नलिखित उपाय किए जा सकते हैं। पहला है, पेड़ों की कटाई पर रोक के लिए कानून बने। ख में है, पेड़ों को लगाने के लिए अनिवार्यता कानून बने। पेड़ों की सुरक्षा के लिए विशेष पुलिस बल का गठन हो। पेड़ पौधों को रोग से बचाने के लिए वनस्पति विशेषज्ञ एवं डॉक्टरों की बहाली हो। अंग में है, पेड़ पौधों की सिंचाई के लिए व्यवस्था हो। तो इस तरह से हम पेड़ पौधों को बचा सकते हैं और उसे सुरक्षित रख सकते हैं। देखिए उसके बाद है कि दिए गए शब्दों का प्रयोग कर एक छोटी सी कहानी लिखिए। देखिए कहानी तो यहाँ पे किस पे लिखना है, सो देखिए मेढक, तालाब, बगुला, बच्चे, मछली, सांप, इस सब पे आधारित एक कहानी आपको लिखना है छोटी सी। या तो आप खुद से लिखिएगा, नहीं तो हम यहाँ पे लिखा गया है इसे आप अच्छे से इसे आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा और पढ़ने के बाद समझ के खुद से लिखिएगा।
तो आप देखिएगा आपको कहानी कैसी लगी, पूरा पढ़ने के बाद आप हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह का कहानी है और हमें उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छे से समझ में आएगा, आप अच्छे से पढ़ेंगे। देखिए ये आपको कहानी पूरा हो गया, ये कहानी था। आइए आप व्याकरण की तरफ। व्याकरण में है प्रश्न संख्या एक, नीचे दिए गए शब्दों को वाक्य में प्रयोग कर उसके लिंग बताइए। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या पहला, पहला तो एक उदाहरण दिया है शाखा, और शाखा क्या है, स्त्रीलिंग है। तो इसे हमें वाक्य बनाना है, तो वाक्य में हम पेड़ की शाखा टूटकर गिर गई, ये वाक्य बना। उसके बाद है आम, आम क्या है कि पुल्लिंग है और आम मीठा होता है, ये वाक्य बना। खिचड़ी, खिचड़ी क्या है कि स्त्रीलिंग है और इसका वाक्य होगा कि खिचड़ी पक गई। उसके बाद है रंग, रंग क्या है कि पुल्लिंग है और पुल्लिंग है तो इसका वाक्य क्या होगा, तो रंग पक्का है। उसके बाद बंधु, बंधु पुल्लिंग है, मेरा बंधु आएगा। चलिए उसके बाद है बाजार, तो एक प्रश्न आपके लिए, बाजार का कौन सा लिंग होगा और इसका वाक्य बनाना है, तो इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। प्रश्न संख्या दो में आप देखिएगा, निम्नलिखित वाक्य वाक्य वर्तमान काल में है, इन्हें आप क्रमशः भूतकाल और भविष्य काल में लिखिए। पहला प्रश्न है, मुझे पैसों की ज़रूरत है, यह वर्तमान काल है और इसे दो कालों में बांटना है, यानी कि भूतकाल और भविष्य काल में आपको लिखना है। तो भूतकाल में होगा मुझे पैसों की ज़रूरत थी और भविष्य काल में होगा मुझे पैसों की ज़रूरत होगी। ख नंबर प्रश्न है, तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ, ये वर्तमान काल है, भूतकाल और भविष्य काल में क्या होगा सो देखिए। मैं तुम्हें कुछ देना चाहता था, ये भूतकाल हो गया, और मैं तुम्हें कुछ देना चाहूँगा, ये भविष्य काल हो गया, भविष्य काल हो गया। ग नंबर में है, ग नंबर में आप देखिएगा, तुम मुझे नाव दे सकते हो, ये वर्तमान काल है, काल है। क्या तुम मुझे नाव दे सकते थे, ये भूतकाल हो गया, और क्या तुम मुझे नाव दे सकोगे। प्रश्न संख्या तीन में है, कोष्ठ में दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा कीजिए। तो क का, तो क में आप देखिएगा, युवक सभी, उसके बाद खाली स्थान को युवक सभी को काट ले गया, यानी कि क्या चीज़ काट ले गया, तो शाखाओं को काट ले गया, तो युवक सभी शाखाओं को काट ले गया। उसके बाद ख है, आदमी ने तना से नाव, क्या चीज़, नाव बनाई, तो इसका उत्तर होगा आदमी ने तना से नाव बनाई, ये खाली स्थान में बनाई भरा जाएगा। उसके बाद देखिएगा ग में है, कई साल बीत गए, कई साल बीत गए, इसमें गए भराएगा। उसके बाद घ में आप देखिएगा कि वह फूलों की माला बनाता था, यानी कि वह की माला बनाता था, तो यहाँ पे क्या भराएगा, फूलों की माला बनाता था। उसके बाद आप देखिएगा वह फूलों की माला बनाता था। और लास्ट अंतिम क्वेश्चन जो है, अब अंतिम क्वेश्चन है कि मुझे ज़रूरत है, तो मुझे क्या चीज़ की ज़रूरत है, तो पैसों की ज़रूरत है, तो इसमें क्या भराएगा, पैसों, ठीक है, मुझे पैसों की ज़रूरत है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।